इस वीडियो में बनाने वाले हैं एक एनर्जी सेविंग सर्किट जो कि लाइट कंट्रोल होगा, वो भी LDR module से। यानी कि जब भी आपका डे और नाइट होगा तो ऑटोमेटिक ये ऑन और ऑफ करके आपका एनर्जी को सेविंग करेगा। तो ये जो सर्किट है 12 वोल्ट पे कंट्रोल होगा। तो चलिए ये किस प्रकार से बना है इसके वायरिंग डायग्राम आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले इसमें चेक कर लेते हैं कि 12 वोल्ट इसमें सप्लाई देंगे। तो ये मेरा सप्लाई वोल्टेज है, तो देख सकते हैं 12 वोल्ट दे रहा है, 12.20। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये 5 वोल्ट LDR module का सर्किट है। ये सर्किट बहुत ही बेस्ट है, आप बहुत ही लॉन्ग टाइम यूज कर सकते हैं, कुछ भी इसमें दिक्कत नहीं आने वाला है, क्योंकि मैं खुद 6 साल से इस सर्किट पे LDR module चला रहे हैं। तो यहाँ पे सिंपली क्या कर देना है कि जो पहला Transistor है उस Transistor के बेस पॉइंट में एक रजिस्टर जोड़ देना है, यानी कि 470 ओम का यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा देना है। इसके बाद यहाँ पे 5 वोल्ट के जगह 12 वोल्ट दे करके और आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए इसको कनेक्ट करके और फिर आपको दिखाता हूँ कि ये किस प्रकार से वर्क करता है। तो यहाँ पे माइनस और प्लस अच्छी तरीके से कनेक्ट कर देना है। तो चलिए इसके आउटपुट में एक हम LED strip को कनेक्ट कर देते हैं जो कि मेरे Relay में कनेक्ट होगा। यहाँ पे नॉर्मली जो ओपन रहता है उसमें और एक कॉमन में जो कि निगेटिव रहता है। तो चलिए अब हम दिखाते हैं आपको कि जब भी मैं यहाँ पे LDR जो लगाए हुए हैं उसको डार्क में कर रहे हैं तो ये मेरा लाइट स्ट्रिप है जो ऑन हो जा रहा है। आप यहाँ पे क्लियरली देख पा रहे हैं ये LDR module है। तो जब भी इसमें अंधेरा कर रहे हैं तो इसका लाइट देख सकते हैं ऊपर में रखे हुए हैं, तो ये प्रॉपर वर्क कर रहा है। इस सर्किट को आप यूज करके आप अपना इलेक्ट्रिक सेव कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो यदि अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिए। अभी तक से आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching.